जय हिंद दोस्तों, अभी हाल ही में Indian Air Force ने brahmos का सफल परीक्षण किया है। ये परीक्षण बेहद खास है क्योंकि इसे एक्सटेंडेड रेंज के साथ भारतीय वायुसेना के सबसे विश्वसनीय एयरक्राफ्ट Su-30 MKI के साथ test फायर किया गया है। पहले तो इस एयरक्राफ्ट का स्पीड हाई एल्टीट्यूड पर भी मैक 2 से ज़्यादा है। उसके बाद इस एयरक्राफ्ट से brahmos को फायर करना, जिसकी स्पीड सुपरसोनिक है, दोनों एक लीथल कॉम्बिनेशन है। तो आज इसी विषय पर बात करेंगे कि brahmos का ये वर्जन इतना खास क्यों है, ये कैसे काम करता है, 20 साल बीत जाने के बाद भी सुखोई इतना विश्वसनीय एयरक्राफ्ट क्यों है, इसके फीचर्स क्या हैं, स्पेसिफिकेशन क्या है, साथ ही इस परीक्षण से कितना अंतर आने वाला है, तमाम बातों पर चर्चा करेंगे। आप बस इस छोटे से वीडियो में बने रहिए, कमाल की जानकारी देंगे। आइए इसे बेसिक से समझते हैं। देखिए, ये Indian Air Force का ऑफिशियल ट्वीट है। इसमें इन्होंने बताया है कि Su-30 MKI के साथ brahmos का एक्सटेंडेड रेंज के साथ सफल परीक्षण किया गया है। बताया जा रहा है कि इसका विस्तारित रेंज 400 किलोमीटर दूर तक के टारगेट को डिस्ट्रॉय करने की क्षमता रखता है। डिफेंस मिनिस्ट्री ने अपने एक स्टेटमेंट में कहा है कि Indian Air Force लॉन्ग रेंज के साथ चाहे जमीन हो या सी टारगेट्स हो, कहीं भी sukhoi 30 एयरक्राफ्ट के साथ इस मिसाइल से सटीक हमला करने की क्षमता रखता है। फिलहाल इस टेस्ट में इस सुपरसोनिक cruise missile ने Bay of Bengal Region में अपने टारगेट को हिट किया है। इस सक्सेसफुल टेस्ट के पीछे एयरफोर्स, भारतीय नौसेना, DRDO, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड और BAPL यानी कि brahmos एरोस्पेस, इन सब का एक संयुक्त प्रयास है। वैसे ये मिसाइल फायर एंड फॉरगेट के सिद्धांत पर पिन पॉइंट स्ट्राइक करता है। इसके टेस्ट से भारतीय वायुसेना के साथ साथ sukhoi 30 एयरक्राफ्ट के भी कैपेबिलिटी में काफी सुधार आएगा। साथ ही हमारी तटीय सीमा और भी सुरक्षित होंगे। तो आइए पहले समझते हैं कि brahmos क्या है, इसकी क्या खासियत है और ये सुपरसोनिक स्पीड तक कैसे पहुंच जाता है। देखिए, brahmos एक मीडियम रेंज का स्टेल्थ फीचर्स के साथ रैमजेट सुपरसोनिक cruise missile है, जिसे कहीं से भी लॉन्च किया जा सकता है, चाहे पनडुब्बी हो, शिप हो, एयरक्राफ्ट हो या फिर जमीन हो, आप इसे कहीं से भी दाग सकते हैं। ये दुनिया की सबसे तेज सुपरसोनिक क्रूज मिसाइलों में से एक है, जिसका विकास DRDO और रशियन फेडरेशन के बीच एक ज्वाइंट वेंचर के द्वारा किया गया है। वैसे आपको पता होगा कि इसका नाम दो नदियों के नाम पर रखा गया है, पहला भारत की ब्रह्मपुत्र नदी के नाम पर और दूसरा रसिया के मोस्कावा नदी के नाम पर, इसलिए इसके नाम के बीच में ऐसे बीच में कैपिटल करके लिखा जाता है। इसका भार सामान्यतः 3000 केजी होता है, लेकिन इसका जो वेरिएंट एयरक्राफ्ट के लिए होता है उसका वजन केवल 2500 केजी ही होता है। खास बात है कि brahmos न्यूक्लियर वॉरहेड को भी कैरी कर सकता है। बाकी हर जगह इसका ऑपरेशनल रेंज अलग-अलग होता है, जैसे कि सबमरीन या जमीन से 500 किलोमीटर और एयरक्राफ्ट से 400 किलोमीटर। फिर भी आप यही समझिए कि इसका रियल ऑपरेशनल रेंज केवल आईएएफ को ही पता होगा। एक्चुअली कुछ दिन पहले मैंने Agni-5 के टेस्ट के ऊपर एक वीडियो बनाया था, उसमें भी रेंज को लेकर मैंने यही बात बताया था और बाद में वो बात सच निकला। तो बस इतना ही समझिए कि कोई भी देश सुरक्षा कारणों से अपने वेपनरी की सारी बातें पब्लिक नहीं करती है। बाकी इसका स्पीड टर्मिनल फेज में मैक 3 के ऊपर चला जाता है।
अगर आप मिसाइल का टर्मिनल फेज नहीं समझते हैं तो आप Agni-5 वाला वीडियो जरूर देखिए, इसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है। अब इतने स्पीड के लिए इस मिसाइल में दो इंजन लगे हुए हैं। पहले स्टेज में ज़्यादा थ्रस्ट देने के लिए solid rocket booster EEL engine लगे हुए हैं, जो प्रोपेलेंट के रूप में सॉलिड फ्यूल का इस्तेमाल करता है। और सेकेंड स्टेज में लिक्विड रॉकेट रैमजेट इंजन लगा हुआ है, जो प्रोपेलेंट के रूप में लिक्विड फ्यूल का इस्तेमाल करता है और टर्मिनल फेज में मिसाइल को मैक 3 के ऊपर ले जाता है। इसकी एक्यूरेसी इतनी अधिक है कि यह एक मीटर के दायरे में एकदम पिन पॉइंट स्ट्राइक करता है। इसे अलग-अलग प्लेटफॉर्म से कहीं से भी लॉन्च किया जा सकता है, चाहे सरफेस हो, चाहे एयरक्राफ्ट हो या सबमरीन हो। इसलिए इसके इतने सारे वेरिएंट्स बनाए गए हैं। अब सबसे खास बात है कि इसे sukhoi 30 MKI से फायर करने के लिए इसके रेंज को और एक्सटेंड कर दिया गया है। इस बात से एयरक्राफ्ट को और फायदा मिलेगा। तो आइए संक्षिप्त में Su-30 MKI को समझ लेते हैं कि यह कैसे काम करता है। sukhoi 30 MKI एक ट्विनजेट मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है। अब इसका क्या मतलब है? देखिए, इसमें प्रपल्सन के लिए दो इंजन लगे हुए हैं, जो मल्टी रोल यानी एक ही एयरक्राफ्ट बहुत सारे प्रकार के कार्य करने में सक्षम होता है, जैसे विमान टोही का काम, forward air control, electronic warfare, air to air combat, air to surface combat, bombing या फिर न्यूक्लियर स्ट्राइक वगैरह के लिए। तो ये एक मल्टी रोल एयरक्राफ्ट है जिसे रसिया के द्वारा डिजाइन किया गया है। बाद में रसिया से लाइसेंस लेकर इसे हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड के द्वारा मैन्युफैक्चर किया गया है। देखिए, इसे लगभग 20 साल पहले Indian Air Force में इंडक्ट किया गया था और तब से आज तक इसने अपनी विश्वसनीय सेवा दी है। आज इसी फेथ के कारण ये जहाज भारत के पास तकरीबन 300 के आसपास है। आज के डेट में ये एयरक्राफ्ट भारतीय वायुसेना के लड़ाकू बेड़े का रीढ़ माना जाता है। ये विमान भारतीय विशिष्टताओं को ध्यान में रखते हुए बनाया गया है। हालांकि समय के साथ साथ इस विमान के एवियोनिक्स में बहुत सारे अपग्रेडेशन किए गए हैं, जैसे कि इसमें बहुत सारे फ्रेंच और इजरायली सब सिस्टम अपग्रेड किए गए हैं, जिसके कारण यह कई विशेषताओं और क्षमताओं को प्रदर्शित करता है। आइए अब इस विमान से जुड़े इन सभी विशेषताओं पर संक्षिप्त में चर्चा कर लेते हैं। सबसे पहले है कैरेक्टरिस्टिक्स। देखिए, सुखोई को मोस्टली टाइटेनियम और हाई स्ट्रेंथ एल्युमिनियम एलॉय से बनाया गया है। फिर भी यह एक भारी एयरक्राफ्ट है जिसका एम्प्टी वेट लगभग 18,000 केजी है और इसी कारण यह लगभग सभी प्रकार के मौसम में उड़ सकता है। बाकी यह एयरक्राफ्ट जब अपने फुल आर्मामेंट्स के साथ में होता है उस समय इसका वजन तकरीबन 26,000 केजी होता है। देखिए, ये इतने सारे वेपन को कैरी करता है। हालांकि इतने सारे वेपन के अलावा भी इसकी मैक्सिमम टेक ऑफ कैपेसिटी 38,000 केजी है। इसके लिए इसमें सैटर्न AL-31 engine लगे हुए हैं, जो टर्बोफैन के साथ 123 किलो न्यूटन का थ्रस्ट जनरेट करता है और इसे मैक 2 के ऊपर ले जाता है। इसकी सर्विस सीलिंग क्षमता 17,300 मीटर की है, जो कि अच्छी बात है।
अगर ये सब आप रफाल से कंपेयर करेंगे ना तो हो सकता है आपको कम लगे, लेकिन ये भी तो समझिए कि रफाल इससे कई गुना ज़्यादा महंगा है। खैर आइए इसके कॉकपिट को देख लेते हैं। इसके कॉकपिट में Israeli made Elbit S U nine six seven head up display लगे हुए हैं, जो एयरक्राफ्ट से जुड़ी हर जानकारी पायलट को एकदम ठीक सामने देते रहती है। बाकी देखिए इसका कॉकपिट कुछ इस तरह का होता है। इसमें आपको armaments, flight information, navigation, tactical situation, missile guidance, interception इत्यादि से जुड़ी हर जानकारी डिस्प्ले करते रहती है। इसके बाद है एवियोनिक्स। इसमें रशियन मेड बार्स रडार लगे हुए हैं जो एक्स बैंड फ्रीक्वेंसी पर काम करता है और किसी भी ऑब्जेक्ट का सटीक लोकेशन बताता है। साथ ही इसमें E L M eight triple two jammer लगे हुए हैं जो दूसरे एयरक्राफ्ट के रडार को फॉल्स सिग्नल भेजकर भ्रमित करता है और खुद बचने की कोशिश करता है। इन सब के अलावा इसमें radar warning receiver, laser optical infrared, search and track hardware install किए गए हैं। बाकी आइए इसके आर्मामेंट्स को संक्षिप्त में देख लेते हैं। बाकी इसके लिए इस एयरक्राफ्ट में 12 हार्ड पॉइंट, 6 इधर और 6 इधर बने हुए हैं, जिसमें हवा से हवा में मार करने के लिए R double seven, Derby E R, Astra missile, R twenty seven, R seventy three, K hundred और माइका मिसाइल लगे हुए हैं। एयर टू सरफेस के लिए K H fifty nine Rampage missile, K H twenty nine और निर्भय मिसाइल लगे हुए हैं। और शिप को टारगेट करने के लिए K H fifty nine, K H thirty five, K S thirty one और brahmos missile लगे हुए हैं। अब यही जो brahmos है ना, इसकी मारक क्षमता पहले से ज़्यादा बढ़ाई गई है। सबसे पहले तो इस एयरक्राफ्ट की स्पीड मैक 2 से ज़्यादा है, तो जब भी हवा में डॉग फाइट होती है ना, तो एयरक्राफ्ट इस गति से चेस करता है। इसके बाद उस टारगेट पर brahmos मैक 3 के गति से हिट करता है। खैर अब इसके रेंज के बढ़ने से टारगेट को और दूर तक चेस करके डिस्ट्रॉय किया जा सकेगा। अच्छा, एक बात ध्यान में रखिएगा, कोई भी मिसाइल एयरक्राफ्ट से डायरेक्ट फायर नहीं होता है, जैसे कि जमीन से और शिप के कैनन से फायर होता है। एयरक्राफ्ट से मिसाइल एक सेफ डिस्टेंस तक पहले फ्री फॉल होता है, उसके बाद फायर होता है। क्योंकि आप समझ पा रहे होंगे, अगर किसी एयरक्राफ्ट से मिसाइल डायरेक्ट फायर होता है तो न्यूटन के थर्ड लॉ के हिसाब से उसका बैलेंस खराब हो सकता है। उम्मीद है इन सारी बातों को आपने अच्छे से समझा होगा। अब आपसे एक सवाल है, क्या भारत को रफाल जैसे महंगे एयरक्राफ्ट खरीदने की जरूरत है, या फिर उतने ही पैसे में दुगने से ज़्यादा सुखोई या फिर हमारे स्वदेशी एयरक्राफ्ट तेजस को ज़्यादा से ज़्यादा इंडक्ट करने की ज़रूरत है? अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके हमारा सपोर्ट ज़रूर कीजिए। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपका दिन शुभ हो। धन्यवाद।